Hi friends, welcome है हमारे GS India YouTube channels पर। Today we have selected test number 130। Friends, हमारा टेस्ट नंबर 130 है, इस पे बात करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से। जो क्वेश्चन रह गए थे उनके बारे में डिटेल से समझेंगे यहाँ पर। और कुछ महिलाओं ने, कुछ कन्याओं ने और कुछ महापुरुषों के जो डाउट थे मसल्स को लेके, मांसपेशियों के लेके, ठीक है, वो सभी डाउट हम लास्ट में क्लियर करेंगे। कौन सी मसल बड़ी होती है, लंबी होती है, क्या होती है, ठीक है, क्योंकि बहुत सी महिलाओं ने और बहुत से महापुरुषों ने कमेंट किया था, ठीक है, इसको हम क्लियर करेंगे। आज सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, आप हमारे साथ बने रहें और ध्यान दें, ये जो भी क्वेश्चन है सभी Nursing exams के लिए, ऑल स्टेट्स जितने भी Nursing exams होते हैं, all state C H O, A N M, staff nurse, G N M, B S C nursing entrance, U P C H O, M P C H O, M P N H M, U P N H M, M P B B, V F AIIMS, all state के जितने भी एन एच एम एग्जाम्स होते हैं, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, चंडीगढ़, PGI, AIIMS nursing, CRPF nursing, army nursing, सभी के लिए, राजस्थान सीएचओ, राजस्थान एनएचएम, सभी के लिए समान रूप से उपयोगी है, आसाम, केरला, सभी के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ लें फिर अपना आंसर बताएं। Question number first, question number first पे दिया गया है, मनुष्य में लंबर कशेरुकाओं की संख्या कितनी होती है? What is the number of the lumbar vertebrae in humans? क्या होगा इसका राइट आंसर? अगर आंसर आए तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताया करें आप, इससे आपका टेस्ट कॉन्फिडेंस अच्छा होगा। और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। राइट आंसर ऑप्शन सी है, क्या? पाँच। कितनी होती हैं? पाँच होती है। लंबर वर्टिब्री, इन्हीं को लंबर कशेरुकाएं कहा जाता है। वर्टिब्री का मतलब होता है हिंदी में कशेरुकाएं या कशेरुक दंड या कशेरुकाएं आप समझेंगे, ठीक है। लंबर कशेरुकाएं की जो संख्या होती है लंबर वर्टिब्री की, ये कितनी होती है? पाँच होती है, याद रखें। अब यहाँ पर समझे कुछ पॉइंट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ओके। अब ध्यान रखें, एल वन से एल फाइव ये नंबर पूछा जाता है, ये नंबर पूछा जाता है। जो लंबर वर्टिब्री होता है वो कितने से कितने तक होता है? एल वन से एल फोर तक होता है या एल वन से एल फाइव तक? तो ध्यान रखिए एल वन से एल फाइव तक क्या होता है? लंबर वर्टिब्री होता है, ओके। ये क्या होता है? नीचे टाइप स्पाइनल कॉर्ड में होता है। कहाँ? नीचे होता है। यहाँ पर ये एल वन होता है, फिर एल टू होता है, एल थ्री होता है, एल फोर होता है, फिर एल फाइव होता है। इसी को एल वन कहा जाता है, यहाँ पर एल फाइव कहा जाता है। ये जो स्पाइनल कॉर्ड होता है आपका रीढ़ की हड्डी, तो नीचे वाले पार्ट में होता है। इसका हम इमेज बेस्ड एक जिसमें चित्र बाय पिक्चर्स के माध्यम से एक वीडियो बना देंगे, आप हमें कमेंट करके थोड़ा याद दिला देना, ठीक है। तो हम इसे बना देंगे ताकि आपका क्लियर हो जाए, सभी चीज़ें हम इमेज में आपको समझा देंगे। तो आप ये समझें एल वन से एल फाइव तक क्या होगा? लंबर वर्टिब्री होगा, जिसी को लंबर कशेरुकाएं कहा जाता है। अब यहाँ पर समझे लंबर लो बैक, ये होता क्या है? ये जो रीढ़ की हड्डी होती है ये, जिसे स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है, तो यहाँ से एल वन एल टू होता है, ठीक है। The main function of the lumbar spine is the bear the weight of the body. इसका कार्य क्या होता है? बॉडी के भार को सहना। ये एल वन एल एल वन और एल फाइव का कार्य होता है। इसका मतलब ये केवल दो नहीं है, इसका मतलब है एल वन है, एल टू है, एल थ्री है, एल फोर है और एल फाइव है, ठीक है। ये सीरियल से होते हैं, ऊपर एल वन होता है, फिर एल टू होता है, एल थ्री होता है, एल फाइव होता है। इस तरह आपको समझना है। ओके, क्वेश्चन नंबर टू पढ़ लें, धीरे धीरे सभी क्वेश्चनों में बात करेंगे और क्लियर हो जाएंगे। Okay, question number two, question number two पे है, मनुष्य में सर्वाइकल कशेरुकाएं, सर्वाइकल वर्टिब्री की संख्या कितनी होती है? What is the number of the cervical vertebrae in humans, कितनी होती है? कमेंट करिए अपना आंसर, अगर आंसर आए तो ज़रूर बताया करें। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। कितनी होती हैं? सात होती हैं। सर्वाइकल जो कशेरुकाएं होती हैं या सर्वाइकल वर्टिब्री, इनकी जो संख्या होती है वो सात होती है। कितनी? सेवन होती है। आप यहाँ पर देख लें इनका नाम किस हिसाब से चलता है। मान लो ये आपकी रीढ़ की हड्डी है, ये, ये क्या है, सबसे टॉपेस्ट पॉइंट है, मतलब टॉप वाला, तो इसको सी वन कहा जाता है। फिर इसके बाद होता है सी टू, फिर सी थ्री होता है, सी फोर, सी फाइव, यहाँ पर मान लो कि सी सेवन है, ठीक है। इस हिसाब से हम समझा रहे हैं आपको। तो ये जो सी वन होता है ये सर्वाइकल वाला फर्स्ट नंबर होता है, इसी को एटलस नाम से जाना जाता है। किस नाम से? एटलस के नाम से जाना जाता है। फिर इसके बाद एक्सिस होता है, ठीक है। तो पहली वाली जो सर्वाइकल होगी, first cervical, first cervical vertebrae को किस नाम से जाना जाता है? तो आप कहेंगे एटलस के नाम से इसे जाना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम्स में। जो फर्स्ट वाली सर्वाइकल्स होती है उसे किस नाम से जाना जाता है? उसे एटलस के नाम से जाना जाता है। या यूं कहें जो स्पाइनल कॉर्ड की जो सबसे पहली ऊपर वाली टॉप थे, ठीक है, टॉप से जो वर्टिब्री होगी उसका नाम क्या होगा? सी वन होगा। क्या? सॉरी, सी वन होगा। और इसी को क्या कहेंगे? एटलस कहा जाता है इसी को। Okay, C one, C two, C three, C four, C five, C six, C seven. Okay, तो आप समझ गए होंगे कि सर्वाइकल जो वर्टिब्री होती है कितनी होती है? सात होती है। ये ऊपर से स्टार्ट होती हैं। ओके, अभी बात करेंगे लास्ट में और इन्हें अच्छे से क्लियर करेंगे। ये लिखा है सर्वाइकल, ये कहाँ नेक वाला पार्ट होता है, गर्दन के ये जो पीछे वाला पार्ट होता है, ये मान लो आपकी खोपड़ी है, ओके, ये बॉडी है, तो ये वाला पार्ट होता है, ये, ये रीढ़ की हड्डी। ओके, तो यहाँ से सी वन स्टार्ट होता है, C one, C two, C three. Okay, तो ये लिखा है cervical spine is to support the weight. ये क्या करता है? वेट के, वेट के सपोर्ट में मदद करता है। किसके? जो हेड का वेट होता है, क्योंकि सर्वाइकल क्या होती है, ये हेड के पास पाई जाती है। ये आपकी खोपड़ी हो गई, ठीक है, ये आपकी खोपड़ी हो गई, और ये यहाँ से स्टार्ट होती है इस जगह से। यहाँ पर एक बोन्स पाई जाती है, ऑसिपिटल से सब क्रेनियल बोन्स होती है, इसके जस्ट नीचे यहाँ से सी वन, सी टू, तो ये क्या करती है, हेड को सपोर्ट करती है, मतलब आपकी खोपड़ी को सिर के सपोर्ट करती है। ओके, अब यहाँ पर समझे क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा पढ़ ले। ये स्पाइनल कॉर्ड के बारे में थोड़ा बात कर रहे हैं, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड मतलब रीढ़ की हड्डी के बारे में जो भी डिटेलिंग्स आती है क्वेश्चन, वो उनके बारे में बात कर रहे हैं। मनुष्य में ये लिखा है थोरेसिक कशेरुकाएं या थोरेसिक वर्टिब्री की संख्या कितनी होती है? What is the number of the thoracic vertebrae in human. अपने हिसाब से पढ़ लें क्वेश्चन, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्या? Option B. Okay, तो ध्यान रखिए ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ट्वेल्व होती हैं।
अब इनके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है। ये टी वन से टी ट्वेल्व तक होती हैं, टी वन से टी ट्वेल्व तक होती हैं, तो इसका मतलब ये दो नहीं होती, T one, T two, T three, T four, T five, T six, T seven, इसी तरह ये L T eleven, T twelve इस तरह होती है, ठीक। तो आप समझे होंगे। और ये होती कहाँ है, अब ये थोड़ा डिफाइन कर रहे हैं, इसे थोड़ा समझ लिया आप। ये मान लो ऊपर वाला सी वन था और फिर सी टू था, तो मान लो यहाँ से सी सेवन खत्म हो गया, ठीक, यहाँ से सी सेवन खत्म हो गया। नीचे मैंने बताया था लंबर होता है, एल वन से एल फाइव तक होता है, एल वन से एल फाइव तक। ये जो बीच वाला पार्ट है ना, ये वाला सर्वाइकल और एल के बीच में, सी एल के बीच में जो पार्ट है ये टी कहलाता है। क्या? टी। टी मतलब होता है थोरेसिक। क्या? थोरेसिक वाली वर्टिब्री। थोरेसिक वर्टिब्री कितनी होती है? बारह होती हैं। थोरेसिक मतलब ये जो टी लिया गया है, टी का मतलब चाय वाला टी नहीं होता, ठीक है, ये मत समझना आप, इसका मतलब होता है नेम है ये, ठीक है, नेमिंग किया गया है, इसे नामकरण किया गया है। तो थोरेसिक मतलब जो उसका पहला लेटर है टी, वो ले लिया गया है, तो ठीक है, thoracic one, thoracic two, thoracic three, thoracic four, तो इस हिसाब से बोलने में थोड़ा टफ लगता है, तो इसीलिए क्या होता है, इसको जो लिया जाता है T one, T two, T three, इस हिसाब से लिया जाता है। Okay, T one, T two के हिसाब से ले लिया जाता है। ये होती कौन सी बीच वाली वो वर्टिब्री होती है, कौन सी? सी वन सबसे ऊपर होगी, नीचे क्या होगी एल वन, इसके भी नीचे होती है कॉक्सिक्स, ठीक है, एल वन के एल फाइव के, लेकिन ये सी वन और सी वन और एल के बीच में होती है, मतलब सी और एल के बीच में। सी मतलब होता है सर्वाइकल, एल मतलब होता है लंबर, सर्वाइकल और लंबर के बीच में कौन सी वर्टिब्री पाई जाती है, इस तरह भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो आप बताएंगे ये पाई जाती है कौन सी, थोरेसिक पाई जाती है। उम्मीद करते हैं आप थोड़ा बहुत समझ गए होंगे। बाकी वही पॉइंट जो बात बताई, ये चीज़ वहाँ पर मेंशन है, ठीक है, कि ये क्या है, सेकंड नंबर की होती है, ऊपर वाला सर्वाइकल होता है, नीचे वाला क्या होता है लंबर होता है, क्या एल वाई एल वन से एल फाइव होता है, बीच में क्या है थोरेसिक होता है, टी वन, टी वन से टी ट्वेल्व तक होता है, नीचे कॉसिक्स होता है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे, इमेज में समझाएंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। ध्यान दिला देना, कमेंट करके मुझे बता देना ताकि मुझे इमेज वीडियो बनाना पड़े, ठीक है, क्योंकि टाइम नहीं मिलता, इस हिसाब से आप बता देना थोड़ा, दो तीन लोग चार लोग कमेंट जरूर करना क्योंकि थोड़ा याद नहीं रहता। और रीजनिंग भी आज पढ़ाएंगे नाइट में। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर है, क्रेनियम में पाई जाने वाली पराइटल अस्थियों की संख्या कितनी होती है? What is the number of the parietal bones found in the cranium, कितनी होती है? ये आपको आंसर आना चाहिए इसका। पिछले वीडियो हमने इसे कवर किया था, बताया था पराइटल जो अस्थियाँ होती हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या? ऑप्शन ए, दो पाई जाती हैं। कितनी? दो पाई जाती है। आपको मैंने खोपड़ा बना के बताया था ना, खोपड़ी है इस तरह की, ये बाहर वाली फ्रंटल कहलाती थी, इसे क्रोनल के नाम से जाना जाता है। ये क्रोनल सूचर होता है, जहाँ से सूजी की तरह सिला हो, मतलब जहाँ पर टाँके जैसे लगे हों, ये फाइब्रस होता है, ठीक है, फाइब्रस की तरह ये क्या होते हैं, यहाँ से ऐसे ऐसे सिले होते हैं, और ये बीच में भी क्या होता है, सिला होता है इस तरह, इसे सजिटल कहा जाता है, ठीक है। तो इधर का जो पार्ट होता है टकला वाला, जो जहाँ पर हेलीपैड बन सकता है, ठीक है, तो देखना ये जो बीच वाला पार्ट होता है ना, खोपड़ी के बीच वाला पार्ट, तो आधा पार्ट इधर आधा पार्ट इधर, तो एक लेफ्ट एक राइट, तो बीच वाला, बीच को सजिटल कहा जाता है। ये जो लेफ्ट राइट वाला पार्ट होता है ना, इसी को दो कहा जाएगा, ये दो पेरिटल बोन्स होती हैं। ओके, खोपड़ी में ये दो मिडल में होती है, नीचे ऑसिटल होता है, नीचे ऑसिटल होता है, तो ध्यान रखें ये दो होती है, बीच वाला अपने आप खोपड़ी में हाथ लगा के देख लेना, जो मैदान सा होगा ना सबसे जो बीच वाला अपर टॉप पास्ट होगा मिडल वाला, इसी को पेरिटल कहा जाता है। ये दो बोन होती है, बीच से डिवाइडेशन होता है, सजिटल सूचर्स होते हैं, ओके, मतलब सिलाई होती है, इस तरह समझ लें। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अगर देखना चाहें पॉइंट वही पॉइंट मेंशन है जो बताएं हमने। Parietals bone, cranial bones forming part of the side and top of the head. ये क्या करता है, जैसे भी बताया था, ये फ्रंटल होगा और ये बीच में ऐसी होगी तो इधर से जुड़ा होगा थोड़ा टेम्पोरल, टेम्पोरल होता है, इधर भी क्या होता है, इधर से भी जुड़ा होगा, तो टॉप वाला जो ऊपर का पार्ट होता है इसे पेरिटल कहा जाता है, ठीक है। एक ये एक ये, तो ये दो होती हैं, दो से डिवाइड होते हैं। In the front of the parietals bone adjoin the frontal bones, करा इन द फ्रंट मतलब ये जो मत्था वाला पार्ट है, ये आपकी आंखें हैं, ये जो मत्थे वाला पार्ट है, आंखों के ऊपर वाला पार्ट, ठीक है, इसी को फ्रंटल बोन कहा जाता है। फ्रंटल मतलब समझ लें फोरहेड वाला bone, okay. In the back the occipital bones, in the back मतलब जहाँ से ये जो गर्दन होती है आपकी गर्दन, ठीक है, ये वाली नेक वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, यहाँ पर ऑसिटल बोन्स होती है, सबसे लास्ट में होती है, यहीं से क्या होता है सी वन जुड़ा होता है, ठीक है, सी वन सी टू होते हैं, मतलब वो सर्वाइकल बोन वर्टिब्री स्टार्ट होती है, ओके। फिर लिखा है temporal and the sphenoid bones, ये कहाँ पाई जाती है, अब देखिए दोबारा खोपड़ी बन रही है, इस पर थोड़ा फोकस करें, ठीक, बन जा अच्छे से, ये देखो बन गई, ठीक है, ये बन गई, ठीक है। अब इस पे देखो ये वाली बोन समझ ले आप, टेम्पोरल और सेफेनॉइड, ठीक है। ये जो कान होते हैं, कान के जो ये अंदर वाला पार्ट होता है, ये वाला कनपटी जिसे कहा जाता है, ठीक है, तो इसको टेम्पोरल बोन के नाम से जाना जाता है। इधर का ये वाला पार्ट जहाँ पर आपकी कलमे हैं, ठीक है, कलमे के पीछे वाला पार्ट कान, जहाँ पर कान आपका निकला हुआ है, उसका जो जहाँ से आपको ठोस दिख रहा होगा सॉलिड वाला पार्ट, टच करके देख ले, उधर की जो हड्डियाँ हैं जो खोपड़ी से आपकी लगी हुई है, ठीक है, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को टेम्पोरल बोन के नाम से जाना जाता है। ये दो होती हैं, एक लेफ्ट होगी एक राइट होगी, ओके। अब ये लिखा है, ये लिखा है स्फेनॉइड बोन्स, ये कहाँ पाई जाती है, ये जहाँ पर आपकी कलम होती है ना, जो कलमें होती हो, पुरुष हो या महिलाएं हों, ठीक है, सभी में जो कलमें होती हैं हेयर के बाद जहाँ पर ये इस तरह होती हैं, ठीक, तो ये दोनों तरफ क्या होती है, कलमें जहाँ पर पाई जाती हैं, इसी बोन को क्या कहते हैं, सेफेनॉइड बोन कहती है। बाहर से नहीं दिखती, ठीक है, अगर आप टच करेंगे तो ये आईब्रो का जो लास्ट वाला पार्ट होता है, आईब्रो का जो लास्ट वाला पार्ट होगा, इधर से भी ये मान लो कि आईब्रो का लास्ट वाला पार्ट है यहाँ पर, इधर भी दोनों तरफ, तो इन ये जो बोन होगी इधर वाले, ये आईब्रो के लास्ट वाले पार्ट में या कलम वाला पार्ट जो होगा, इसे आप स्फेनॉइड बोन कहेंगे, ओके। इसे लास्ट में और समझा देंगे थोड़ा बहुत ताकि क्लियर हो जाए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, मनुष्य में कुल मेटाकार्पल अस्थियों की संख्या कितनी होती है, what is the total number of the metacarpal bone in human. अब पढ़ लें क्वेश्चन को, फिर ऑप्शन पढ़ें, अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या होगा इसका राइट आंसर।
इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। क्या? ऑप्शन बी टेन, टेन होती हैं, ठीक है। टेन टोटल मेटाकॉर्पल्स अस्थियाँ या बोन होती हैं। टोटल पूछा था इसमें, टोटल का मतलब है कि शरीरी में पूछेगा तो इसका मतलब दोनों हाथों में, दोनों हाथ जो होते हैं हैंड, इनमें दोनों में मिला के पांच इस वाली फॉर्म में होंगी, लेफ्ट में पांच होती हैं राइट में। तो ध्यान रखिए ये टोटल मेटाकॉर्पल की जो संख्या होती है वो दस होती है, एक में नहीं गिनना है आपको, दोनों में, क्योंकि यहाँ पर कुल पूछा गया था, कुल मतलब टोटल, टोटल पूछा गया था क्वेश्चन में इंग्लिश में पढ़ लेना। जब उस पर वन हैंड या वन पाम देता है, ओके, एक हथेली में, तो कितनी होती तो आप बताते पाँच, ठीक है। वन में कितनी होती हैं, देखो दो में यहाँ पर मेंशन है, कितनी, दो में मेंशन है, दो में दोनों हाथों की जो पाम होती है इस पर कितनी होंगी मेटाकॉर्पल, ये दस होंगी। एक की बात करेंगे तो एक में पाँच होंगी, एक में कितनी होंगी पाँच। क्वेश्चन में समझ लेना आप, ये लिखा है the palm has the five bones known as the metacarpal bone, जिसी को क्या कहा जाता है, मेटाकॉर्पल बोन्स कहा जाता है, जो पाम में पाई जाती है, आपकी जो हथेली होती है, हथेली वाली, ठीक है, यहाँ पर जो बोन्स होती हैं ये सारी बोन्स क्या होती हैं, मेटाकॉर्पल्स होती हैं। और एक में कितनी पाई जाती हैं, एक में पाँच पाई जाती है, लेफ्ट में पाँच और राइट में भी पाँच पाई जाती हैं। धीरे धीरे पूरे हाथ के बारे में अभी अध्ययन करेंगे। यहाँ पर समझे, the human hands contains the fourteen digital bones also called the phalange और द फैलेंक्स बोन्स। अब इस पर क्या होता है, डिजिटल बोन्स कौन सी होती हैं, आपकी, आपका जो हाथ है ना, आपका हाथ, ठीक है, इस हिसाब से जो उंगलियां होती हैं, कैसे बनाएं यार, बन गया इस तरह, मान लो कि ये पांच हाथ हैं, ठीक, पांच उंगलियां हैं। तो इस पे जो ये देखो, ये बीच बीच में क्या है, पार्ट है, मिडल पार्ट, सब में तीन तीन पार्ट हैं, केवल अंगूठे को छोड़ के, थंब को छोड़ के सब में तीन तीन पार्ट हैं। इनमें जो वन टू थ्री, आप ये जो कभी कभी क्या करते हैं, इसी से डिजिटलिंग कुछ किया करते हैं, आपको जोड़ घटाना प्लस माइनस कुछ भी करना होगा तो मोस्टली क्या होता है, जितने भी लोग होते हैं, मेल हो या फीमेल हो, कोई भी अपना हिसाब किताब लगाते हैं तो क्या करते हैं, इन उंगलियों के जो पोर होते हैं, जो पार्ट होते हैं, आपने देखा जो मिडल वाली होती है इसमें तीन पार्ट होते हैं, फिर ये इंडेक्स में तीन पार्ट होते हैं, फिर ये जो लास्ट वाली होती है इसमें भी तीन, केवल थंब को अंगूठे को छोड़ के, क्योंकि इसके दो पार्ट होते हैं, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर फोर्टीन कहा गया है, ठीक है। जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए डिजिटल बोन बोन्स कितनी होती है तो आप बताएंगे फोर्टीन होती है, ठीक है। पाई कहाँ जाती है, हाथ वाले जो पोर होते हैं, ये क्या कहते हैं, जो पार्ट होते हैं, इन्हीं को इस तरह समझ ले, तीन तीन होते हैं सब में, अंगूठे में, अंगूठे में दो होंगे तो थ्री इंटू फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, चार उंगलियों में बारह हो जाएंगे, ठीक है, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएंगे, और अंगूठे में दो होंगे तो बारह प्लस दो कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, फोर्टीन, ओके। इस तरह समझ लेना, ये डिजिटल बोन्स भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से क्या होता है, गिनती पाड़ा भी लोग बहुत सीखते हैं और बताते हैं कि अरे ऐसा ऐसा किया जाता है, ठीक है, हिसाब किताब अपना लगा लेते हैं, इसी को फ्लैंज कहा जाएगा पूरे सेट को। क्वेश्चन नंबर आप सिक्स पढ़ लें। सिक्स पे मेंशन है, एक हाथ में कार्पल अस्थियों की संख्या कितनी होती है। एक हाथ के बारे में बात किया गया है यहाँ पर, what is the number of the carpal bone in one hand, क्या होगा इसका राइट आंसर। ऑप्शन यहाँ पर इस पे लिख लेना, डी पे एट लिख लेना, क्या एट, आठ होती हैं ऑप्शन डी पे, ठीक है। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गई तो आपको आठ लिखना है यहाँ पर, ऑप्शन डी पे आपको एट नोट करना है, ओके। कार्पल बोन की संख्या कितनी होती है, आठ होती है, एट होती है, ओके।
अब यहाँ पर देख लें, द कार्पल्स या रिस्ट बोन्स के नाम से जाना जाता है, ये कितनी होती हैं संख्या इनकी, ये कितनी बोन्स होती हैं, आठ होती हैं। ओके, अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आप सेवन पढ़ लें। क्वेश्चन नंबर सेवन पे दिया गया है, निम्न में से एल आकार की अस्थि कौन सी है? Which of the following is an L shape bone, कौन सी है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ये लिखा है? पैलेटाइन। पैलेटाइन यहाँ पर अगर आप एक ही मात्रा लगाना चाहें तो लगा लें, अपने इंग्लिश में राइट वर्ड लिखा है और पैलेटाइन कहा जाता है, ठीक है। पैलेटाइन एल आकार की बोन्स होती है, एल आकार के शेप में होती है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये पाई कहाँ पर जाती है। Palatine bone are the situated at the back of the nasal cavity between the maxilla and the pterygoid process of the sphenoid bones. ये क्या होता है, जो नाक वाला जो पिछला पार्ट होता है, यहाँ पर आप देख लीजिए, इसमें हम इमेज में बताएंगे, इसका जब भी वीडियो बनाएंगे, इसका जो नाक के जो पीछे वाला पार्ट होता है ना, अंदर वाला, ठीक है, ये इनर, इनर होता है, ठीक है, ये एल आकार की इस तरह होती है, इस तरह, ठीक है। तो ध्यान रखना ये पैलेटाइन जो पाई जाती है आप फेस में याद रखें, चेहरे में ये, लेकिन अंदर टाइप में अंदर पाई जाती है। ओके, क्वेश्चन नंबर है, अ, आठ, एट नंबर पढ़ ले फिर अपना आंसर बताएं। एट नंबर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अस्थि हार्स शू, इंग्लिश में देख लें, हार्स शू आकार की होती है। हार्स शू का मतलब होता है घोड़े का जैसे शू नहीं होता, मतलब उसका जो पैर होता है घोड़े का इस हिसाब से, तो कह रहा है कि ऐसी बोन कौन सी होती है, इस हिसाब वाली बोन, ठीक है। ये घोड़े का इस तरह का पैर होता है, ठीक है, तो उसी हिसाब की कह रहा है कि ऐसी बोन्स कौन सी होती है, ऐसी वाली वो बोन। ओके, तो आपको अगर आता हो आंसर तो बताएं कौन सी बोन ऐसी होती है, इस तरह की, इस तरह की बोन होगी, कौन सी होती है, ऊपर से पैर जोड़ देता है दिया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, क्या हायोड बोन्स होती है। कौन सी? हायोड बोन्स। ये स्थित कहाँ होती है, अब देख ले यहाँ पर, situated between the mandible and the larynx के बीच में, मैंडिबल और लैरिंग्स के बीच में स्थित होती है। हायोड अस्थि जो होती है ये यहाँ पर पढ़ ले, हिंदी में लिखा हुआ है, मैंडिबल के नीचे। मैंडिबल कहाँ होता है, ये, ये बॉडी है आपकी, ये जो नीचे वाला पार्ट होता है, नीचे वाला, नीचे वाला जबड़ा को मैंडिबल्स कहा जाता है। क्या? मैंडिबल्स कहा जाता है, ठीक है। और इसी के जस्ट, इसी के ये वाला मैंडिबल कहेगा, इसी के जस्ट जहाँ से गर्दन जुड़ी होती है ना, ये हायार्ड बोन्स कहलाती है। और इस ये यू के शेप में होती है इस तरह, या घोड़े की नाल की तरह होती है, या घोड़े के जूते की तरह होती है, या घोड़े के शू की तरह होती है। जिस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया उस हिसाब से हमने समझा दिया आपको, ठीक है। यहाँ पर लॉरिंग्स होता है, इसलिए कहेंगे मैंडिबल ऊपर होता है, ये लॉरिंग्स होता है गर्दन में, तो मैंडिबल और लॉरिंग्स के बीच में हायोड बोन्स होती है, ओके। और इसका शेप कैसा होता है, यू के शेप में। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है यू के शेप में, घोड़े के जो जूते मतलब आकार होता है, पैर होता है, उस शेप में होती है, ओके। तो ये इस शेप में होती है।
अब क्वेश्चन नंबर नाइन काफ़ी सिंपल है, बताएं अपना आंसर। कौन सी अस्थि कॉलर बोन कहलाती है? Which bone is called collar bones? क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्या ये लिखा है? क्लेविकल बोन्स। क्लेविकल्स बोन्स को कॉलर बोन कहा जाता है क्योंकि क्या होती है? कॉलर्स में स्थित होती है। कहाँ पर? कॉलर्स में। अब देख ले यहाँ पर कुछ ये जो बोन्स होती है ना, ये वाली बोन्स, ये जो जुड़ी होती है, इन्हीं को कॉलर बोन्स कहा जाता है। ये आपके कॉलर्स ये होता है, ठीक है, कॉलर्स के बगल वाली ये जो बोन्स होती हैं इन्हीं को कॉलर्स बोन्स कहा जाता है। और एक पॉइंट अगर आप लिखना चाहें तो लिख लें, इसे ब्यूटी बोन्स के नाम से जाना जाता है। Beauty, beauty, B A U T Y, beauty bones, okay. इसे ब्यूटी बोन्स के नाम से जाना जाता है। किसे? कॉलर बोन को जाना जाता है। और ये कहाँ स्थित होती है? ये आपके चेस्ट के जस्ट एबव स्थित होती है, ओके। और ये सपोर्टिंग प्रोवाइड करती हैं आपके इसके क्या कहते हैं ऊपर की खोपड़ी को, ओके, इस तरह। और इनको भी ढांचा अच्छा सा बना देती हैं और इन्हें इसलिए ब्यूटी बोन्स को कहा जाता है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है अच्छा बन जाता है। यहाँ पर देख लें क्लेविकल बोन्स की होती कितनी है, ये दो बोन्स होती हैं। ये मान लो जब बन गया तो इस तरह क्या होगा, एक इधर होगी, एक इधर होगी, एक इधर होगी, ठीक है। दो बोन्स होती हैं, एक ये वाली, एक ये वाली। तो इसी को थोड़ा सा इस तरह कहा जाता है कि ये एस शेप में बोन होती हैं। इसी को क्या कहा जाता है कि ये एस शेप वाली बोन है, ओके। तो ध्यान रखिए ये दो बोन्स होती हैं। क्लेविकल बोन्स को ब्यूटी बोन्स के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन आप लिख लें कि कौन सी बोन्स को ब्यूटी बोन के नाम से जाना जाता है, तो आप लिखेंगे ये क्लेविकल बोन को। हिंदी में ऊपर लिखा है, आप इसका इसका प्रोनाउंसिएशन ये लिखा है, ओके, लिख लेना। क्वेश्चन नंबर है टेन। टेन पे पूछा गया है निम्न में से कौन सी अपर लिम्ब की अस्थि नहीं है? Which of the following is not the bone of the upper limb. जो ऊपर वाले पार्ट या ऊपर वाले अंग की बोन नहीं है, कौन सी नहीं है? बाकी सभी ऊपर की होगी, एक नहीं होगी, वो कौन सी नहीं है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा फीमर। फीमर ये अपर पार्ट की बोन नहीं है या अपर लिंग लिम्ब की नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये क्या जांघ में पाई जाती है और ये सबसे बड़ी बोन्स होती है। ये आपके क्या होती है? जांघ में पाई जाती है, तो ये सबसे बड़ी बोन्स होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। और भी जो पॉइंट हैं उन्हें लास्ट में समझेंगे इससे रिलेटेड। क्वेश्चन नंबर है इलेवन, निम्न में से कौन सी हिप बोन अस्थि है? Which of the following is hip bone? कौन सी है? बाकी नहीं है, केवल एक हिप बोन्स है। कौन सी है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ये लिखा है इस्चियम, ये याद कर ले यार, दो तीन है बोन, ठीक है, इनको याद कर ले अच्छे से क्योंकि ये अक्सर एग्जाम्स में देते रहते हैं, थोड़ी टफ टाइप होती हैं, आप लोग इनको कम सुनते हैं इस वजह से कम याद होती हैं, ज़्यादा सुनोगे ज़्यादा याद होंगी। इलियम, इस्चियम, प्यूबिस, ये हिप बोन है, मेनली जो है यही हैं, ठीक है, तो इन्हीं को ध्यान रखिए आप। तीन हैं, इलियम, ऐसे हिंदी में लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं इलियम, ये इलियम लिख गया, इस्चियम ऊपर लिखा था, प्यूबिस हम लिखे दे रहे हैं यहाँ पर, आप देख लें प्यूबिस, आधा पा, बा में छोटी की मात्रा, ये इस तरह प्यूबिस लिखा जाता है ये इसके लिए, ठीक है। तो एलियम, इस्चियम, प्यूबिस ये हिप बोन होती है, इन्हीं को दिया जाता है एग्जाम में क्वेश्चन कि कौन सी नहीं है कौन सी है। ओके, क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, बारह नंबर, कौन सी अस्थि लोअर लिम्ब की अस्थि है, which bones is the lower limb bones. अब यहाँ पर नीचे वाले पार्ट की बात करें बॉडी के, तो कौन सी है भाई? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा फीमर। फीमर क्योंकि जांघ में पाई जाती है, आ, ये नीचे अपर लोअर लिम्ब की है, ठीक है, लोअर लिम्ब। अपर क्या होगा, ये ऊपर का पार्ट होगा आपकी बॉडी के, ठीक है, यहाँ से ऊपर वाला पार्ट ये अपर कहलाएगा, इसका नीचे वाला पार्ट क्या होगा, नेवल के नीचे वाला ये लोअर कहलाएगा। लोअर मतलब नीचे, तो फीमर क्या है, जांघ में पाई जाती है। बाकी जो ह्यूमरस, रेडियस, अल्ना दिए गए सभी हैंड में पाई जाती हैं। ओके, तो ध्यान रखना है। अगर आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम्स में बाय the way कि जो अपर लिम्स की सबसे बड़ी बोन्स कौन सी होती है, तो आप बताएंगे कि ह्यूमरस सबसे बड़ी बोन्स होती है। ओके, क्योंकि ये क्या होती है, सबसे बड़ी होती है, कंधे से जाके कोहनी तक आपके ज्वाइंट करती है जाके। ये देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह, कौन सा सूचर प्राइटल एवं ऑक्सीपिटल अस्थियों के बीच पाया जाता है? Which suture is found between the parietal and the occipitals bone. क्या होगा राइट आंसर इसका? पिछले वीडियो में भी बताया था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्या? ऑप्शन डी। ये लेम्बोइडल, क्या है? लेम्बोइडल एक प्रकार का सूचर होता है जो प्राइटल और ऑक्सीपिटल्स हड्डियों के या अस्थियों के बीच में पाया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। जिस तरह क्वेश्चन बताया आप याद कर लें इसे, आप थोड़ा समझा देते हैं आपको खोपड़ी बना के, ठीक। मान लो इधर इधर ये आंखें हैं, ठीक है, ये ऊपर ये वाला फ्रंटल है, बीच वाला क्या है, बीच वाला पेरिटल्स बोन है, ये दो बोन पाई जाती है पेरिटल, ठीक, और ये आपका कान है इधर, मतलब खोपड़ी बना है। ये जो नीचे वाली बोन है ना, इसी को ऑसिपिटल बोन्स कहा जाता है। और ये जहाँ पर ज्वाइंट होता है, जहाँ पर ये ज्वाइंट हो रहा है ना, ऑसिपिटल नीचे वाला हो गया, पेरी आ, ये पेरिटल ऊपर वाली ऊपर वाला हो गया, ठीक है। तो जहाँ पर ये सिलाई होगी इनकी, जहाँ पर ये ज्वाइंट होंगे, तो इसी को लेम्बोइडल कहा जाता है। क्या? लेम्बोइडल कहा जाता है। इसको एक प्रकार का सूचर कहा जाता है। ओके, मतलब सिलाई जहाँ से होगी उसे सूचर कहेंगे। ओके, मतलब किनका किनका बीच का होगा ये, ये होगा पेरिटल्स बोन और ऑसिपिटल्स बोन। ये देखो मान लो दो पेरिटल्स बोन, इस तरह इमेज में समझे, इस तरह दो पेरिटल्स, ये ऑसिपिटल है ये, और ये ये पेरिटल्स हैं। जहाँ से ये आपस में जोड़ेंगे तो यहाँ पर क्या होता है, फाइब्रस के टाँके लगते हैं इस तरह के, लगाए नहीं जाते, पहले से होते हैं नेचुरली, ठीक है। तो इस तरह, तो इसी को कहा जाता है, ये आपकी खोपड़ी होती है, ठीक है। सामने वाला पार्ट फ्रंटल कह कह दिया जाता है, और यही क्या होती है, ऑसिपिटल्स बोन होती है। इसके दो पार्ट होते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह पढ़ लें, फोर्टीन नंबर, फोर्टीन पे दिया गया है दोनों प्राइटल अस्थियों के बीच पाया जाने वाला सूचर कौन सा है। दो प्राइटल अस्थियों के बीच जो पाया जाता है, which is the suture found between the two parietal bones. अगर बातें आपको समझ में ना आ रही हो तो धीरे धीरे आपको आ जाएगा, क्योंकि जब भी कोई नए वर्ड होते हैं वही आपको टफ लगते हैं। ओके, वही आपको लगता है कि आउट ऑफ सिलेबस है, बशर्ते बात ये होती है कि आपने पढ़ना थोड़ा देर में शुरू किया था, ठीक है, आपने लेट पढ़ना शुरू किया था, इसलिए आपको ये चीज़ें नहीं लगती हैं। घबराए नहीं, ईश्वर पर भरोसा रखें। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। क्या? Option B.
सेजाइटल क्या कहा जाता है? सेजिटल पढ़ें या सेजाइटल पढ़ें, अपने हिसाब से पढ़ लेना, स्पेलिंग राइट है, सेजिटल कहा जाता है, ठीक है। तो दोनों पैराइटल अस्थियों के बीच में जो सूचर्स पाया जाता है उसे क्या कहा जाता है? सेजाइटल कहा जाता है। इसी के बारे में तो हम बात कर रहे हैं, कई बार समझा दिया आपको। ये आगे वाला पार्ट है और यहाँ से इतना पार्ट, ये लेफ्ट राइट का जो खोपड़ी का बीच वाला पार्ट होगा, मिडल वाला, जहाँ से आप क्या करते हैं, मांग अंग खींचते हैं, ठीक है, या जहाँ से क्या होता है महिलाएं अपना सिंदूर उंदूर भरती हैं, तो बीच वाला जो एग्जैक्ट वाला पार्ट होता है ना, माथे के जस्ट पीछे वाला पार्ट और बीच वाला, ठीक है, बीच वाला पार्ट, तो इसी को पैराइटल्स कहा जाता है। और ये जो बीच में जहाँ पर सिलाई होगी, जहाँ से दोनों पार्ट जुड़ेंगे, जहाँ पर दोनों पार्ट जुड़ेंगे मिडल्स, ठीक है, तो इसी को सेजिटल्स कहा जाता है। क्या? सेजिटल्स कहा जाता है। ये फाइब्रस से जुड़ा होता है। फाइब्रस मतलब होता है छोटे छोटे टाँकों के रूप में जुड़ा होता है या रेशे के रूप में। फाइब्रस मतलब होता है रेशा, ओके। अब यहाँ पर थोड़े पॉइंट मेंशन, इन्हें भी समझ लेते हैं। ये लिखा है sagittals suture connect to parietals bones. ये क्या करता है? दो पैरिटल्स बोन को कनेक्ट करता है। जैसा हमने बताया आपको, ये दो उनको क्या करेगा? कनेक्ट करता है लेफ्ट राइट को के बीच में ये सेजिटल्स होता है। The lambdoid connect to the parietals, two parietals bones and the occipitals bone. अब ये पेरिटल्स कैसे कनेक्ट करता है देखिए, ये बीच वाला पार्ट बना दिया है, पीछे वाला क्या है? ऑसिपिटल्स है। तो अब यहाँ पर समझे, ये देखो पेरिटल्स इधर भी है, पेरिटल्स इधर भी है, तो इसीलिए यहाँ पर एक वर्ड मेंशन है टू पेरिटल्स, तो एक इधर का एक इधर का, और ये क्या है? ऑसिपिटल्स है, ऑसिपिटल। तो पेरिटल पेरिटल और ऑसिपिटल से मिल गया, यहाँ पर जो जोड़ हुआ, जो सूचर्स लगा, ठीक है, इसे लेम्बॉइड कनेक्ट कहा जाता है, ये लेम्बॉइड सूचर कहा जाता है। लेम्बॉइड जहाँ पर कनेक्शन हुआ, जहाँ पर सिलाई हुई इनकी, इसी को लेम्बॉइड कहा जाएगा, ओके। अब यहाँ पर देख लें, एक और बात मेंशन है, ये लिखा है स्क्वैमस सूचर। ये क्या होता है? Connect the parietals bone and the temporal bones. ये क्या करता है? कनेक्ट किसको करता है? पेरिटल्स बोन्स को और टेम्पोरल बोन्स को कनेक्ट करता है। इसको, इसको ये लिखा है स्क्वैमस सूचर्स के नाम से जाना जाता है। अब इन्हें देख लें, थोड़ा बना देते हैं खोपड़ी, ठीक है, इस पर समझ लें थोड़ा। ये बीच वाला पार्ट है, पीछे वाला ऑसिटल है, ये वाला फ्रंटल है, खोपड़ी वाला, ठीक है। आपका चेहरा इधर की ओर है, ठीक है, इधर की ओर, और ये बीच में ये पेरिटल्स है। अब ये आपका कान है, इधर की ओर हम अपनी तरफ को कान बना के समझा रहे हैं आपको, ये आपका कान है, ठीक है। तो ये वाली जो बोन है कनपट्टी वाली, ठीक, कान की, इसी को टेम्पोरल कहा जाता है, टेम्पल बोन्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो ये बोन्स होती है, यहाँ पर एक बोन्स फैली होती है, ठीक है, या होती है, आप टच करके देख लें अपनी बॉडी में, दोनों तरफ होती है, ठीक है। तो जो दोनों तरफ से जो जिससे जुड़ी होती है, यहाँ पर एक ज्वाइंट होगा यहाँ पर, क्योंकि जहाँ से दूस-, दूसरी बोन स्टार्ट होगी तो वहाँ पर सिलाई तो पक्का होगा कि वहाँ पर जोड़ होगा, ओके। तो यहाँ पर जो फाइब्रस, अ, रेशे के माध्यम से जो जोड़ होगा, जहाँ पर सिलाई होगी, ओके, टेम्पोरल बोन की और पेरिटल बोन की, इसी को स्क्वैमस सूचर कहा जाता है, ओके। ये दोनों ओर होती है। क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, फिफ्टीन पे दिया गया शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? काफ़ी सिंपल है, बताएं आप आंसर इसका।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है फीमर। ओके, ये शरीर की सबसे लंबी अस्थि है। नेक्स्ट पॉइंट पे और मेंशन करेंगे, इसके बारे में बात करेंगे धीरे धीरे। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन, शरीर की सबसे मजबूत अस्थि निम्न में से कौन सी है? निम्न में से पूछा गया which of the following is the strongest bone of the body. निम्न में से पूछा गया, निम्न में से मतलब होता है कि जो नीचे दिए गए इसी के हिसाब से आपको बताना है, ज़्यादा ज़्यादा इधर उधर का दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। तो जो दिया गया ऑप्शन में उसी के अकॉर्डिंग आपको बताना है। जब आपसे पूछा जाए which of the following, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। जो ऑप्शन में दिए गए इनके हिसाब से जो सबसे मजबूत बोन है वो फीमर है, और वैसे भी फीमर है, ठीक है। अब लास्ट में जो बात मेंशन करी है हमने उसे भी समझ लें आप, ताकि पेपर में एग्जाम्स में आपको कन्फ्यूजन रहे, ठीक है। Femur bone is the longest and the strongest, सबसे लंबी बोन बॉडी की है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बोन है कौन सी? फीमर। जब आपसे पूछा जाएगा हार्डेस्ट बोन कौन सी है, तब आप बताएंगे जा, जबड़ा। क्या? जबड़ा आप बताएंगे। ओके, तो ध्यान रखिए जबड़ा बताएंगे आप। हार्डेस्ट बोन की जब बात करेंगे तो आप जा, जा बोन बताएंगे। जा बोन मतलब होता है जबड़ा। और जब लॉन्गेस्ट या स्ट्रॉन्गेस्ट बोन की बात करेंगे और ऑप्शन में फीमर होगा तो आप फीमर करेंगे, ठीक है। और एक बात ध्यान रखिए, कमीशन कभी भी इस तरह के ज़्यादा पास के आंसर नहीं देता क्योंकि उसको खुद संदेह होता है। तो ध्यान रखिए फीमर और जा बोन कभी एक साथ नहीं दी जाते, फीमर और जा बोन कभी एक साथ नहीं दिए जाते, ये बात ध्यान रखना। और जब भी फीमर दिया जाता है ना तो उसमें एक क्वेश्चन ऐसा उठाया जाता है, सबसे मजबूत लंबी बोन कौन सी है, सबसे जो लंबी बोन है वो सबसे मतलब सबसे लंबी मजबूत बोन कौन सी है, स्ट्रॉन्गेस्ट, तो आप बताएंगे फीमर। और वैसे भी फीमर जैसे हमने क्वेश्चन उठाया है, हमने लिया है जिस तरह क्वेश्चन, इसी हिसाब से आप वहाँ पर देखना जा नहीं लिखा है, कई जगह जा लिखा होता है तो फीमर नहीं लिखा होता, तो आप इसी हिसाब से आंसर फाइंड करना, दोनों आंसर सही है, दोनों आंसर सही है, बशर्ते क्वेश्चन के हिसाब से पूछा गया है, कंडीशन क्या थी ये बात डिपेंड करती है। ओके, तो आप उस हिसाब से फाइंड कर लेना आंसर। क्वेश्चन नंबर यहाँ, यहाँ पर पॉइंट एक और मेंशन है, जब आपसे पूछा जाए सबसे सॉफ्टेस्ट बोन कौन सी है, मतलब सबसे मुलायम हड्डी, तो आप बताएंगे जो क्लेविकल बोन होती है ना, कॉलर बोन जिसे कहा जाता है, अभी हमने बताया था ये क्लेविकल बोन्स होती है, ये वाली बोन्स, ये क्या होती है, नॉर्मली टूट जाया करती है, ये मोस्टली क्या होती है, फ्रैक्चर हो जाती है, इसी को कॉलर बोन कहा जाता है और क्लेविकल बोन कहा जाता है। मैंने बताया था इसी को ब्यूटी बोन भी कहा जाता है। तो ये जो भी नाम बताएं आप याद कर लें इन्हें ताकि आपका ज्ञान बढ़े। ओके, इसी बोन को सबसे सॉफ्टेस्ट, सॉफ्टेस्ट मतलब होता है सबसे मुलायम, एक होती है सॉफ्ट, एक होता है सॉफ्टेस्ट, ये एडजेक्टिव का थर्ड डिग्री लिखा है, ठीक है, पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री लिखा है, तो इसका मतलब है सबसे मुलायम वाली हड्डी, ठीक है। तो ये क्लेविकल होगा, ये कॉलर बोन होगा, तो इसी को ब्यूटी बोन्स कहा जाता है। मोस्टली क्या होती है, फ्रैक्चर हो जाती है जल्दी से, बच्चों में भी देखा होगा, छोटे बच्चों में ही सबसे ज़्यादा यही फ्रैक्चर होती है। क्वेश्चन नंबर आप सेवनटीन पढ़ लें, फिर अपना आंसर बताएं।
निम्न में से कौन सी कपाली अस्थि क्रेनियल बोन नहीं है? Which of the following is not the cranial bones, कौन सी नहीं है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा मैक्सिला। मैक्सिला नहीं है क्योंकि ये क्या है, ऊपरी जबड़ा वाली होती है। मैंने कल बताया था आपको पिछले वीडियो में कि ये मान लो आपका मुंह है, ठीक है, नाक थोड़ी बड़ी बन गई, लेकिन चलो फिर से बनाते हैं, ठीक, चलो ठीक है, बन गया, ठीक है। तो नीचे वाला मैंडिबल कहलाता है, ओंठ जो अपर वाला ओंठ होता है ना, ऊपर वाला <laughs> ऊपर वाला जो ओंठ होता है इसको क्या कहते हैं, मैक्सिला कहते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये फेस वाली बोन होगी, कहाँ की, जा वाली बोन होगी, जबड़ा वाली, ठीक है, फेस में पाई जाती है, जबड़ा वाली बोन होगी। ओके, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, पिछली वीडियो में बताया था फेशियल में कितनी बोन पाई जाती है टोटल, ओके, और स्कूल में कितनी पाई जाती है टोटल, खोपड़ी हेड में टोटल कितनी होती है, स्कूल में कितनी होती है, फेशियल में कितनी होती है। लगातार तीनों के आंसर आपको बताना है। हम देखना चाहते हैं कि आपको याद है या नहीं, कि आप इधर उधर से फिर देखेंगे फिर अपना आंसर बताएंगे। ओके, तो सभी लोग जरूर आंसर बताया करें इसका। बाकी जो दिए गए हैं कपालियल, कपाली बोन है या क्रेनियल बोन्स हैं, पराइटल के बारे में बताया, फ्रंटल माने मैंने बता ही दिया, इस तरह मैंने बताया नहीं था अभी आपको कि ये सामने वाला जो होगा ये फ्रंटल कहलाएगा, बीच वाला पेराइटल कहलाएगा, पीछे वाला ऑसिपिटल कहलाएगा, और कौन सा बचा टेम्पोरल, टेम्पोरल मतलब ये कनपट्टी वाला होगा, कान के पीछे वाली बोन जो होगी, ओके, ये टेम्पोरल कहलाएगी। तो इसका मतलब मैक्सिला कहाँ है आपको, जो आपका जो लिप है ना, लिप्स, ओंठ, ठीक है, नीचे वाला मैंडिबल होगा, ऊपर वाला ओंठ, इसको क्या कहते हैं, मैक्सिला कहते हैं। ओके, इसलिए ये बोन्स कपाली बोन या क्रेनियल बोन्स नहीं है। रावण जैसा चेहरा बना था इस पर। क्वेश्चन नंबर आप पढ़ें, यहाँ पर देख लें आप एटीन नंबर, एटीन नंबर पे पूछा गया था भाई श्वसित वायु में O2 की मात्रा कितनी होती है, what is the amount of the O2 in exhaled air. Right answer option C होगा, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है ऑप्शन सी, सोलह प्रतिशत या सिक्सटीन सिक्सटीन परसेंट। ओके, तो ध्यान रखिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, लेकिन कुछ शर्त है, इस पर ध्यान दे थोड़ी। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखिए इसे। जब भी टिपिकल बात की जाए exhaled air in about the, तो आप सोलह प्रतिशत होगा तो आप आंसर मार्क करेंगे, ठीक है। सोलह और अठारह लगभग लगभग सही आंसर हैं, लेकिन दोनों कभी एक साथ नहीं दिए जाते, मोस्टली सिक्सटीन दिया जाता है, क्या सोलह प्रतिशत दिया जाता है। और यहाँ पर जो एक्सहेल्ड लिखा है तो इसका मतलब ये है कि जब वायु को बाहर खींचा जाता है या बाहर फेंका जाता है, ठीक है, तो उसमें ऑक्सीजन को जो प्रतिशत मात्रा होती है वो कितनी होती है, वो अठारह प्रतिशत या सोलह प्रतिशत, मोस्टली सोलह प्रतिशत दिया जाता है, ठीक है, सिक्सटीन प्रतिशत। यहाँ पर हमने अबाउट में बता दिया है, आप इसके आसपास आंसर अपना मार्क कर सकते हैं, ठीक है, सोलह सत्रह अठारह। लेकिन जो एग्जाम में दे के पूछा जाता है क्वेश्चन, वो सोलह को दे के पूछा जाता है, तो लगभग में आप ध्यान रखना इतना, क्योंकि क्या होता है थोड़ा बहुत डाटा वेरिएट हो जाता है, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस उन्नीस बीस हो जाता है। और जो आप आ, जब ऑक्सीजन को क्या करते हैं, जब मतलब एक्सेल करते हैं, उसमें नाइट्रोजन की कितनी प्रतिशत होती है? अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन होती है, सेवेंटी एट प्रतिशत, ठीक है। तो ध्यान रखिए सेवेंटी एट प्रतिशत क्या होगी, आ, ये नाइट्रोजन होगी। तो ये पॉइंट जब भी पूछा जाएगा, जब आप एक्सेल्ड करते हैं, एक्सेल्ड करते हैं या बाह्य श्वसन करते हैं तो उस पर नाइट्रोजन का कितने प्रतिशत होता है, तो आप बताएंगे सेवेंटी एट परसेंट, अठहत्तर परसेंट। और कार्बन डाइऑक्साइड कितना होता है, ये चार प्रतिशत होता है। कितना एक्सेल्ड करने में, बाह्य श्वसन करने में कितना, चार प्रतिशत। अगर बात समझ में नहीं आ रही तो आप क्या करें, कार्बन डाइऑक्साइड इजकल टू चार प्रतिशत लिख लें बाह्य श्वसन में, ठीक है। और ऑक्सीजन इजकल टू सोलह प्रतिशत या अठारह प्रतिशत लिख लें। नाइट्रोजन, और इन तीनों में सबसे ज़्यादा कौन सी गैस एक्सेल्ड होती है, ये नाइट्रोजन, ठीक है। और वायुमंडल में इसी सबसे ज़्यादा गैस पाई जाती है वो कौन सी पाई जाती है, एन टू पाई जाती है। क्या, नाइट्रोजन पाई जाती है। कितनी, अठहत्तर प्रतिशत पाई जाती है। ऑक्सीजन कितनी पाई जाती है, इक्कीस प्रतिशत पाई जाती है। ये आपके लिए अदर डाटा था, लेकिन आपको ध्यान रखना है अपने क्वेश्चन के हिसाब से जो हमने बताया, ठीक है। एक्सेल्ड में सोलह प्रतिशत लिख लेना, कार्बन डाइऑक्साइड, इनसे बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इन दोनों को लेके एक्सेल्ड में, ठीक है। तो ये सिक्सटीन प्रतिशत होगा, ये चार प्रतिशत होगा। कार्बन डाइऑक्साइड इजकल टू चार प्रतिशत, ऑक्सीजन इजकल टू सोलह प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आप पढ़ लें, फिर अपना आंसर बताएं, शांति के साथ पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, वायु में सामान्यतः ओ टू का आंशिक दाब पार्शियल प्रेशर कितना होता है, what is the partial pressure of the O two normally in the air, कितना होता है? इसका जो लगभग में आंसर है ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। क्या, हंड्रेड एम एम एच जी। वायु में जो ओ टू का आंशिक दाब होता है, पार्शियल ऑक्सीजन में कह रहा है वायु में जो आंशिक दाब होता है कितना होता है, हंड्रेड एम एम एच जी होता है। एक बात ध्यान रखिए, जो पॉइंट यहाँ पर मेंशन है काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए, हंड्रेड से एक सौ पाँच के बीच में जो भी आंसर होगा वही आपका आंसर सही होगा। कभी कभी क्या होता है वन हंड्रेड एंड फोर दिया जाता है, तो सौ और एक सौ पाँच, बाकी आप देखें जिस हिसाब से हमने लिया है कोई भी आपको हंड्रेड के आसपास नहीं मिला होगा, ठीक है। हंड्रेड का आसपास का मतलब होता है दो चार पाँच नंबर इधर उधर, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा वेरिएशन है यहाँ पर, वेरिएटेड डाटा, ओके। तो सौ, एक सौ चार भी होगा, एक सौ पाँच भी होगा, तो इसका मतलब हंड्रेड के आसपास होगा। क्वेश्चन पढ़ लेना, ये ओ टू का नॉर्मल आंशिक प्रेशर है, क्या आंशिक प्रेशर, तो इस हिसाब से आपको ध्यान रखना है ये पॉइंट। अब जो पॉइंट मेंशन है उन्हें भी समझ लें आप। इंस्पायर्ड में कितना होता है, इसका जो प्रेशर होता है one, one hundred and fifty eight या one sixty M M S G होता है, ठीक है। एक्सपायर्ड में कितना होता है, ये होता है one sixteen M M S G होता है। टिश्यू में कितना होता है, ऊतक में, ये यहाँ पर ट्वेंटी लिख लेना आप, ट्वेंटी टू फोर्टी, कितना, बीस से चालीस एम एम एस जी, ठीक है। ये क्या है, आंशिक दाब है वायु के माध्यम से कि जो भी पढ़ते हैं, ओके। एक्सपायर्ड, इंस्पायर्ड, इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है आप।
अब देख ले यहाँ पर जो क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा गया था हमने उसे वन लाइनर में ले लिया है। ओके, यहाँ पर लिखा है वायुमंडलीय वायु में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का आंशिक दाब, इसी का मतलब है पार्शियल प्रेशर कितना होता है in atmosphere oxygen and carbon dioxide partial pressure what is कितना होता है, ठीक है। जो पी यहाँ पर मेंशन है इसका मतलब पार्शियल, ठीक है, पार्शियल प्रेशर के बारे में बात किया है। ओ टू कितना होता है, one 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 five nine M M S G होता है। और पी, पी, पी का मतलब मतलब पार्शियल, आप ओ टू और सी ओ टू लिखेंगे, ठीक है, zero point three percent M M S G. ये क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा गया है तो आप इसे इसी तरह लिख लें। ओके, पी नहीं लिखा होगा तो घबराना नहीं है, ठीक है। पी मतलब हमने इंडिकेट किया कि पार्शियल प्रेशर। ओके, अब यहाँ पर देख लें जो पॉइंट और भी पूछे जाते हैं, जो ऊपर हिंदी लिखी इंग्लिश लिखी उसी का हिंदी नीचे लिखा है, आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लें यहाँ से। The partial pressure of the oxygen ये लिखा है, कभी कभी ये करके दिया जाता है, ये लिखा है alveolar air is about the one zero five M M S, one zero four M M S G या वन जीरो फाइव, हंड्रेड के बीच में होगा यहाँ पर, ठीक है, सौ और हंड्रेड के बीच में, तभी आप मानेंगे आंसर। ओके, अब यहाँ पर लिखा है where is the partial pressure of the oxygenated pulmonary venous blood is about the hundred M M S G होता है। जब ऑक्सीजन ऑक्सीजनीकृत हो जाता है तब फुसफुस शिरापरक का जो आंशिक दाब होता है वो हंड्रेड एम एम एस जी हो जाता है। ओके, यहाँ पर आप पढ़ लें हिंदी में, जो बात समझ में नहीं आ रही तो ज़्यादा आप परेशान ना हो, धीरे धीरे आ जाएगी। जो भी क्वेश्चन टफ होते हैं उसे हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर लेंगे। ओके, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि जो आपकी चीज़ समझ में नहीं आई। ओके, वायु में सामान्यतः सी ओ टू का आंशिक दाब पार्शियल प्रेशर कितना होता है, what is the partial pressure of the C O two normal in the air, क्या होगा? अभी हमने बताया था आपको डेसिमल में वैल्यू थी उसकी दशमलव में, इसलिए इसका आंसर कितना होगा, चार होगा। जीरो पॉइंट थ्री पढ़ा था अभी ऊपर क्वेश्चन में जो पूछा गया था, उसी के आसपास का डाटा लिखा है zero point four M M S G. तो क्वेश्चन जिस हिसाब से लिखे गए उस हिसाब से पढ़ लें। ओके, अब देखें यहाँ पर दोनों में से कोई भी मिल सकता है आपको, ठीक है, डेसिमल में ही होगा। लेकिन एक बात और ध्यान रखिए, आप हो सकता है घबरा जाएं आप इस तरह देख के वर्ड, मान लो कि यहाँ लिखा हो इस तरह zero point four M M S G, इस तरह समझे, थोड़ा यहाँ पर लिख देता हूँ आपको four zero point four M M H G ऐसा लिखा हो तो आप घबराना नहीं भैया, ये चार ही लिखा है, जीरो पॉइंट फोर ही लिखा है, क्योंकि डेसिमल के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं होता, मतलब बहुत होता है लेकिन डेसिमल के बाद नगण्य माना जाता है, मतलब आ, कुछ मतलब नहीं लिया जाता उसका, ठीक है। तो अगर जीरो पॉइंट फोर लिखा हो या जीरो पॉइंट फोर्टी लिखा हो या जीरो पॉइंट थर्टी लिखा हो, डेसिमल के बाद जीरो लगा हो तो इसका मतलब आप उतना ही समझेंगे, कितना फोर समझेंगे, ठीक है। ये मैथमेटिकल था, आप समझे। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन पे दिया गया है आंतों से कैल्शियम एवं फास्फोरस के अवशोषण के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? Which vitamin is necessary for the absorption of the calcium and phosphorus from the intestine intestine क्या होगा इसका राइट आंसर? पिछले वीडियो का क्वेश्चन है, मोस्टली लोगों ने सही दिया था आंसर, जिसका गलत है देख लें ऑप्शन। यहाँ पर विटामिन डी है, ऑप्शन सी है क्या? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, विटामिन डी। ओके, आंतों से जो कैल्शियम और फास्फोरस का जो एब्जॉर्प्शन होता है, मतलब अवशोषण होता है, वो विटामिन डी करता है। कौन करता है? विटामिन डी करता है। और ये, ये क्या है, कैसा विटामिन? ए डी ई के, ये वसा में घुलनशील विटामिन है, ए डी ई के। ये ध्यान रखें, पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ए डी ई के क्या है? फैट सोल्यूबल विटामिन है। Okay, this point is very important in your exams. Okay, A D E K क्या है? वसा में घुलनशील विटामिन का है या फैट सोल्यूबल। और बी सी क्या होता है? बी सी होता है जल में घुलनशील विटामिन। तो ध्यान रखना ये पॉइंट। अब मैंने एक क्वेश्चन पिछले वीडियो में कवर किया था, बताया था आपको, एक सिंगल क्वेश्चन लिया था कैल्शियम के अवशोषण के लिए। अगर कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन बॉडी में होगा तो उसके लिए कौन सा विटामिन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा? आप बताएंगे vitamin D important role play करता है। कौन सा vitamin? Vitamin D. Okay, calcium के एब्जॉर्प्शन में। अगर आप कैल्शियम लेते हैं, आप धूप में नहीं रहते, आप धूप में नहीं रहते, बाय द वे आप किसी भी माध्यम से विटामिन डी लेते हैं, कोई भी मीन हो सकता है। अगर आप कैल्शियम लेते हैं तो आपकी बॉडी में क्या है, विटामिन डी अगर आप नहीं लेते तो आपकी बॉडी में जाहिर सी बात है कैल्शियम की कमी हो जाएगी। ओके, कैल्शियम लेने के बाद भी, कैल्शियम आप खा रहे हैं फिर भी आपकी बॉडी में एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, ठीक है, अवशोषण नहीं होगा, मतलब बॉडी उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी। तो इसलिए विटामिन डी आवश्यक है कैल्शियम के अवशोषण के लिए या डाइजेशन के लिए। कैल्शियम और फास्फोरस दोनों बातों पर ध्यान रखना। ओके, अब यहाँ पर वही बात मेंशन है जो बात हमने इंग्लिश में बताई आपको, ठीक है, जो हमने समरी हिंदी में बताई आपको वही बात यहाँ पर मेंशन है। The principal function of the vitamin D in calcium, ये लिखा है homeostasis is the increase the calcium and phosphorus absorption from the intestine. अब जो डाउट वाले क्वेश्चन थे जो भी बहुत सारी महिलाओं ने और महापुरुषों ने पूछे थे, अब यहाँ पर बात करेंगे उनके बारे में। अब देखिए क्वेश्चन में ये कॉपी पेन लेके बैठ जाएं और लिख लें ये चीज़ें, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया what is the longest muscle in the body, तब आपका आंसर होगा सार्टोरियस मसल। क्या लिखा है? सार्टोरियस मसल्स या मांसपेशी, हिंदी में मांसपेशी कहा जाता है। ये सार्टोरियस जो मसल्स है पाई कहाँ जाती है? थाई, जांघ में पाई जाती है। ये सबसे लंबी मसल्स होती है आपके बॉडी की, ठीक। और हमने जो क्वेश्चन में दिया था, पिछले वीडियो का क्वेश्चन है टेस्ट नंबर 129, 129, उसमें हमने दिया था निम्न में से, क्वेश्चन में लिखा था हमारा विच ऑफ द फॉलोइंग, जो क्या नाम लार्जेस्ट मैंने पूछा था वहाँ पर कि लार्जेस्ट या बिगेस्ट कुछ, हाँ बिगेस्ट बोन्स जो मसल्स थी वो कौन सी थी, तो हमने उसे डेल्टॉइड बताया था। क्या बताया था? डेल्टॉइड बताया था। हमने वहाँ पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सॉल्व किया था, मैंने बताया था वहाँ पर आपको लास्ट में मैंने ये बात कही थी कि हमने यहाँ पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन सॉल्व किया है, ऑप्शन के हिसाब से सॉल्व किया था, ठीक है।
और वहाँ पर सॉर्टोरियस दिया गया था, लेकिन वहाँ पर लॉन्गेस्ट नहीं पूछा था हमने क्वेश्चन में, वहाँ पर बिगेस्ट लिखा था आप, या लार्जेस्ट लिखा होगा। आप क्वेश्चन को दोबारा जाके देखना, वन टू नाइन ये टेस्ट नंबर है, ठीक है। जब भी हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, हम हमेशा मोस्टली क्या होता है, जो ऑप्शन दिए होते हैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं, जो बातें होती हैं उनसे रिलेटेड वो हम डिटेल्स में बता देते हैं आपको, ओके। तो बहुत ज़्यादा डाउट था, आप बताएंगे जब सबसे लंबी मसल्स पूछी जाएगी बॉडी की तो आप बताएंगे सार्टोरियस मसल्स। आप इसे लिख लें, पाई कहाँ जाती है, जांघ में पाई जाती है। अब देखें ये क्या होती है, ये मान लो आपकी जांघ है तो ये यहाँ से इस तरह जाती है, इधर से यहाँ से, तो ये सबसे लंबी होती है, ये लॉन्गेस्ट होती है। अभी यहाँ से आप सेटिस्फाइड नहीं हुए होंगे, अभी नेक्स्ट में सेटिस्फाइड होंगे थोड़ा सा। अभी एक क्वेश्चन और उठता है यहाँ से जो बहुत पूछा जाता है। आप देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ये बी में, ए बी ग्रुप में, what is the biggest, biggest लिखा हो या लार्जेस्ट लिखा हो, क्या लार्जेस्ट बट लॉन्गेस्ट ना लिखा हो। लार्जेस्ट बिगेस्ट आपस में एक दूसरे के सिनोनिम्स होती है, ओके। तो आप इस तरह इसे समझें। जब बिगेस्ट पूछा जाएगा body, what is the biggest muscle in the body, तब आप बताएंगे ग्लूटियस मैक्सिमम। क्या? ग्लूटियस मैक्सिमस, ये सबसे बड़ी बोन, सबसे बड़ी मसल्स होती है आपकी, आपकी बॉडी की सबसे बड़ी मसल्स, मतलब बिगेस्ट या लार्जेस्ट। बड़ी और लंबी में अंतर होता है, ठीक है। लंबी का मतलब होता है केवल लंबी, चौड़ाई ली जाएगी, लंबाई चौड़ाई ली जाएगी, लेकिन लंबाई पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, लंबाई पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है जब लॉन्गेस्ट की बात करेंगे। बिगेस्ट का मतलब होता है दोनों लंबाइयाँ दोनों चौड़ाइयाँ, मतलब जितनी लंबाई होगी उतनी ही लगभग लगभग चौड़ाई होगी, मतलब होल सोल एरिया देखा जाएगा, होल सोल एरिया देखा जाएगा, लंबाई और चौड़ाई, तब उसको कहेंगे ये क्या है, ग्लूटियस मैक्सिमम होता है। आपने यहाँ पर देखा होगा बहुत से इंजेक्शन लगाए जाते हैं, ये पीछे के बोटक्स होते हैं, ठीक है। ये क्या होता है, लंबाई चौड़ाई में दोनों ओर से क्या होते हैं, ये कमर वाला पार्ट है आपका, ये कमर वाला पार्ट है। तो आप समझें यहाँ पर थोड़ा सा, तो ये देखिए लंबाई और चौड़ाई, यहाँ पर आप बता नहीं सकते कि कितना लंबा है कितना चौड़ा है, तो ये लगभग लगभग इधर की जो चौड़ाई, इधर की चौड़ाई, इधर की लंबाई, इधर की लंबाई, आपस में लगभग लगभग क्या होता है, सेम होता है, इस तरह थोड़ा सा होता है, ठीक है। तो ये लगभग लगभग आपस में सेम होता है, तो इसी को कहते हैं बिगेस्ट या लार्जेस्ट कहेंगे। लॉन्गेस्ट का मतलब जैसे मैंने बताया, जांग में इस तरह की एक मसल से जाती है, लंबी सी होती है, ठीक है, यहीं से कनेक्ट होती है, इधर इधर पीछे से कनेक्ट होती है जांग से, ये घुट, ये जो बीच में पटेला होता है, पटेला के ऊपर जस्ट क्या होती है, ज्वाइंट होती है जाके, तो इसे बिगेस्ट कहा जाता है, इसे लार्जेस्ट कहा जाता है, ओके। समझे होंगे उम्मीद करता हूँ मैं, अगर नहीं समझे तो फिर भी कोशिश करेंगे दोबारा इसे एक बार फिर लाएंगे। बहरहाल समझ गए होंगे। यहाँ पर हमने एमसीक्यू में नहीं लिया क्योंकि आपका मोस्टली कंफ्यूजन था, आप इसे समझ लें, फिर से एमसीक्यू में लेके आएंगे। तो लॉन्गेस्ट आप समझ गए होंगे, लॉन्गेस्ट में सॉर्टोरियस बताएंगे, बिगेस्ट में या सबसे बड़ी पूछा जाएगा, हिंदी में लिखना चाहें तो लिख लें, सबसे बड़ी मसल्स आपकी बॉडी की ग्लूटियस मैक्सिमम। और लेकिन जो भी हिंदी मीडियम से हैं जब भी इसे सॉल्व करें तो इंग्लिश में क्वेश्चन जरूर देख लें, क्योंकि हिंदी से आप कन्फर्म नहीं कर पाएंगे। कभी कभी क्या होता है बोर्ड वाले भी गलती करते हैं, क्वेश्चन में ज़्यादा हिंदी में प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा क्रिएट करते हैं, इंग्लिश में तो मोस्टली मोस्टली सही थोड़ा लिख देंगे, लॉन्गेस्ट बिगेस्ट या लार्जेस्ट में थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल जाएगा, लेकिन हिंदी में बड़ी और लंबी में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं समझता। क्या होता है, सारे जितने इंडियंस होते हैं ये हिंदी को एक जैसा समझ लेते हैं, ठीक है। तो इस पर ध्यान रखना है आपको कि जो हमने बिगेस्ट और लॉन्गेस्ट में बताया यही आंसर इसके राइट होते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप समझे होंगे। लेकिन जो हमने क्वेश्चन वहाँ पर पूछा था ना पिछले क्वेश्चन में, तो आप लोगों ने जो वहाँ पर, काफ़ी गलत वोटिंग किया था, वहाँ पर आपने बताया था नहीं ये नहीं हो, तो इस वजह से हमें ये क्वेश्चन लाने पड़े। तो आप समझे होंगे वहाँ पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन हमने सॉल्व किया था। अब क्वेश्चन नंबर यहाँ पर what is the strongest muscle, जब आपसे पूछा जाए सबसे मजबूत मसल्स कौन सी है, तब आप बताएंगे मैसेटर मसल्स। क्या? मैसेटर मसल्स। मैसेटर्स मसल्स ये फेस में स्थित होती है, कहाँ पर? फेशियल पार्ट में होती है आपके। जिस इसका कार्य क्या होता है, जो सॉलिड भोजन होता है, कोई भी ऐसी टाइट वाली चीज़ होती है जो उसे आप मुंह से चबाते हैं या खाते हैं, तो उसी को क्या कहते हैं, मैसेटर्स मसल्स कहा जाता है। इंग्लिश में यहाँ पर देख लीजिए स्पेलिंग, हिंदी में ये मेंशन है। मसल से लिख लें चाहे मांसपेशी लिख लीजिए, ये सबसे मजबूत है। उम्मीद करता हूँ सबसे लंबी, सबसे बड़ी, लॉन्गेस्ट, लार्जेस्ट और स्ट्रॉन्गेस्ट मसल आप समझ गए होंगे। आज के बाद कभी भी ज़िंदगी में आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा। क्वेश्चन यही से तीनों पूछ लिए जाते हैं, जब भी पूछे जाएंगे इन्हीं से पूछे जाते हैं, लेकिन हमने वहाँ पर क्वेश्चन टू आंसर सॉल्व किया था, ओके, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे बहुत कुछ आप। और ये जो मैसेटर्स बोन्स होती है, ये मैंडिबल्स जो होती है और चीक बोन होती है, इनको आपस में कनेक्ट करती है, जोड़ती है। अगर आपसे पूछे ये पाई कहाँ जाती है तो आप फेस में बता देना, क्या फेस में पाई जाती है। इस तरह डायरेक्टली आप समझ लेना अपने हिसाब से। अब जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू ये आपके लिए हमने लिया है क्वेश्चन। ये लिखा है श्वसन केंद्र रेस्पिरेटरी सेंटर, सेंटर यहाँ पर लिख लेना निम्न में से कहाँ स्थित होता है। रेस्पिरेटरी श्वसन केंद्र निम्न में से यहाँ पर लिख लेना निम्न में से कहाँ स्थित है, where is the respiratory centre located, कहाँ स्थित होता है। ये जो ऑप्शन दिए गए अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको आंसर बताना है। यही बात जो हम बताते हैं हमेशा अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, तो आपको उसी में कोशिश करनी चाहिए। ओके, आप ज़्यादा डाटा देना चाहते हैं तो आप बेहिचक कमेंट में, कमेंट बॉक्स में आप याद करके और डाटा लिखा करें, इससे आपका हैबिचुअल होंगे आप, नॉलेज होगा आपको, और भी दूसरे लोगों को हेल्प मिलेंगी जो लोग और भी पढ़ना चाहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप अपना डाटा ज़्यादा से ज़्यादा आप वहाँ पर दिया करें। कोई भी डाउट हुआ करें बेहिचक आप कमेंट बॉक्स खुला हुआ है वहाँ पर कमेंट किया करेंगे। हो सकता है ना दे पाए कमेंट का जवाब, लेकिन क्या करेंगे उसे हम वीडियो में ज़रूर कवर करेंगे ताकि सभी लोगों का भला हो सके। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहें तो शेयर करें। और हाँ, हमारे दूसरे चैनल्स पे जाएं जहाँ पर हम GK GS करेंट अफेयर पढ़ाते हैं, वहाँ पर हमारे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें। नीचे हम उसका लिंक दे देंगे, उस चैनल्स का नाम है GS India research centre. Okay, तो नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों जगह हम लिंक दे देंगे उसका। सभी लोग जाएँ वहाँ पर, थोड़ा सपोर्ट करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें GK GS करेंट अफेयर पढ़ने के लिए, क्योंकि सभी के एग्जाम्स में GK GS भी आती है। ओके, मैं अपनी वाणी को यहीं से विराम देता हूँ। थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स, जय हिंद।